हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के महत्वपूर्ण जितने भी वायरल प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को देखेंगे। फ्रेंड्स, आज हम गणित के अति लघु उत्तरी एवं दीर्घ उत्तरी प्रश्नों को देखेंगे। जो आज प्रश्न लिए गए हैं फ्रेंड्स, आपके पूरे किताब का ये निचोड़ है। फ्रेंड्स, आज उन प्रश्नों को कराएंगे जो आपके पेपर में हंड्रेड परसेंटेज यही सब सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास है, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95 से 97 परसेंटेज तक प्राप्त कर सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आपका ये पहला सवाल है कि संख्या चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी बटा के छः सौ पच्चीस को बिना भाग क्रिया किए दशमलव रूप में बदलिए। देखिए फ्रेंड्स, आप इस प्रश्न को बोर्ड के कॉपी पे किस प्रकार से लिखेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, जब इस सवाल को करना होगा तो पहले आप यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या। यहाँ पे कैसे लिखेंगे देखिए, साथ में आप बताएंगे आपको कि आपको बोर्ड के कॉपी पे लिखना कैसे, ठीक है। यहाँ पे लिखिए प्रश्नोत्तर संख्या, यहाँ पे नंबर वन डाल दीजिए, यानी वन वाला करना है तो प्रश्नोत्तर संख्या वन डालिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद आपको पहला प्रश्न का क्या दिया है, देखिए यहाँ पे दिया है चौदह हज़ार, तो यहाँ पे लिखिए चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी बटा के कितना है छः सौ पच्चीस। इस प्रश्न को आप कैसे करेंगे, देखिए फ्रेंड्स, जो हर में छः सौ पच्चीस है इसका अभाज्य गुणनखंड करना है, तो आप क्या कीजिएगा कि छः सौ पच्चीस का पहले अभाज्य गुणनखंड देखिए कैसे करना है। पहले इसका अभाज्य गुणनखंड कीजिए स्टेप बाय स्टेप। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को हम कैसे लगाते हैं। देखिए पाँच से कटेगा, देखिए पाँच के पाँच एक सौ पच्चीस बार में कटेगा, फिर पाँच का देंगे पच्चीस बार में, फिर पाँच का भाग देंगे पाँच बार में, फिर पाँच से कटेगा एक बार में। अब देखिए फ्रेंड्स, अब अगला स्टेप में क्या करना है कि यहाँ पे चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी लिखिएगा बटा के। अब छः सौ पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं कि पाँच, देखिए पाँच के कितने बार आया, चार बार आया, तो पाँच पे चार घात हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अब क्या करना है कि इसको आपको बिना भाग दिए दशमलव रूप में बदलना है। तो इसके हर में आपका क्या होना चाहिए कि इसके हर में आपका, देखिए यहाँ समझा रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इस तरह लिखना नहीं है, आपको समझा रहे हैं। देखिए इसके हर में होना चाहिए दो गुणे पाँच, जो कि यहाँ पे सिर्फ पाँच है। तो अब क्या करेंगे, पाँच पे चार घात है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे दो पे चार घात लेंगे। अब कैसे लेंगे, तो लिखेंगे कि अंश और हर में, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखेंगे कैसे, आप लिखिएगा ऐसे बराबर का चिन्ह दे के। और फ्रेंड्स जैसे बता रहे हैं आप इसी प्रकार से आप प्रश्न पत्र पर बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखिएगा कि अंश और हर अंश और हर में दो पे चार घात से गुणा करने पर, गुणा करने पर जैसे लिख रहे हैं फ्रेंड्स, इसी तरह यदि आप बोर्ड के एग्जाम में हल करते हैं सवालों को तो आप हंड्रेड परसेंट गारंटी देते हैं कि आपका एक भी नंबर मैथ में नहीं कटेगा, ठीक है। देखिए यहाँ चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी लिखिएगा अपान, देखिए पाँच पे चार घात है, किससे गुणा करना है, अंश में दो से चार से गुणा करना है और हर में कितना से गुणा करना है, दो पे चार घात से, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बराबर का चिन्ह दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी गुणे दो पे चार घात का मान कितना होता है, सोलह, तो सोलह लिख लीजिए अपान। देखिए पाँच गुणे दो है, यानी पाँच पे चार घात है, दो पे चार घात है, यदि घात बराबर होता है तो इसको पाँच गुणे दो पे कितना लिख सकते हैं, चार घात लिख लीजिए, बराबर कीजिए। अब देखिए जब सोलह का हम चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी में गुणा करेंगे तो आपका आएगा तेईस चौंतीस जीरो आठ बटा के कितना आएगा, पाँच दुना के दस, दस पे चार घात आएगा। अब फ्रेंड्स दशमलव लगाना है तो कैसे लगाएंगे, देखिए पहले इस संख्या को लिख लीजिए तेईस चौंतीस जीरो आठ। आपको देखिए दस पे चार घात, जितना घात दस पे आएगा उतना अंक आप इधर से लगाइएगा। देखिए का अंक एक दो तीन चार, चार अंक पे दशमलव, तो यहाँ पे चार अंक लगा दीजिएगा और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, आपका उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह आप दूसरे पेन से, काला पेन या किसी से रंग दीजिएगा और इसके बगल में यहाँ पे लिख दीजिएगा आंसर, ठीक है। तो इस प्रकार से यदि बोर्ड के एग्जाम में लिखते हैं साफ सुथरा, यदि आपका ये जो प्रश्न है यदि चार नंबर का होगा तो आपका एग्जामिनर जो होगा पूरे पूरे नंबर चार नंबर देगा, यदि साफ सुथरा यदि कॉपी पे लिखते हैं तो, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है फ्रेंड्स, देखिए अब देखिए अगला सवाल पहले पढ़ लीजिए कि दो अंकों से बनी एक संख्या एम उसके अंकों को पलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है, यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो तो संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए जब अपने आंसर शीट पे उत्तर पुस्तिका पे इसका आ, हल करना होगा तो कैसे हल करेंगे, पहले यहाँ पे लिख लीजिए प्रश्नोत्तर संख्या, ठीक है, प्रश्नोत्तर संख्या चौथा नंबर का दो का है तो इस तरह दो लिखिएगा और नीचे इस तरह आप कर लीजिएगा, ठीक है, इस तरह आप अच्छे सुंदर राइटिंगों में। अब देखिए फ्रेंड्स अब इस सवाल को आपको लगाना है, तो यहाँ पे जैसे करा उसी तरह दो अंकों से बनी एक संख्या उसके अंकों को पलटने पर, तो यहाँ पे मान लीजिएगा पहले माना, माना, अब देखिए जब माना लिख लिए तो लिखिएगा दहाई का अंक, दहाई का अंक। अब दहाई का अंक क्या है फ्रेंड्स, तो आप मान सकते हैं यक्स, ठीक है। अब यक्स की जगह जो अक्षर मानना होगा मान लीजिएगा, ऐसे यक्स मानेंगे तो अच्छा रहेगा। फिर इसके बाद इकाई का अंक मानिएगा, इकाई का अंक।
क्या मानेंगे आप, वाई। तो आपका संख्या क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, तो संख्या होगा दस एक्स प्लस वाई संख्या हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या कर रहा है, दो अंकों से बनी एक संख्या, दो अंकों से बनी एक संख्या हो गया, ठीक है, एवं उसके अंकों को पलटने पर, ठीक है, उनके अंकों को पलटने पर, देखिए अंक पलटेंगे तो नई संख्या बनेगा, तो यहाँ पे लिखिएगा नई संख्या। अब इसके अंक को बदल दीजिए, दस तो अपने जगह पर रहेगा, अब यक्स के जगह पर वाई, वाई के जगह पर यक्स कर लीजिए, नई संख्या बन जाएगा, ठीक है, हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स कह रहा है कि दो अंकों से बनी एक संख्या में उसके अंकों को पलटने पर बनी संख्या का योग, यानी जो संख्या ये है और जो नई संख्या ये है, दोनों का योग कितना है, छाछठ है। तो आप इसको कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नानुसार, जैसे बता रहे हैं फ्रेंड्स, यदि आप एग्जाम में ऐसे हल करते हैं और ज़्यादा काट पीट नहीं करते हैं तो आपको गारंटी देते हैं कि एक नंबर भी आपका नहीं कटेगा। तो यहाँ लिखिएगा प्रश्नानुसार, और देखिए जब प्रश्नानुसार लिखेंगे तो इन दोनों का योग कितना दिया है, संख्या और नई संख्या की योग यहाँ पे देख लीजिए छाछठ दिया है, तो यहाँ पे छाछठ लिख लीजिएगा। देखिए कैसे लिखेंगे आप, यहाँ पे लिखिएगा दस एक्स प्लस वाई, यानी ये संख्या हुआ, फिर नई संख्या को इसमें जोड़िए दस वाई प्लस एक्स, और बराबर कितना है आपका छाछठ है। अब देखिए दस एक्स एक्स जोड़ेंगे तो ग्यारह एक्स हो जाएगा, वाई और दस वाई लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह वाई हो जाएगा, यहाँ पे छाछठ, दोनों में कॉमन कितना ग्यारह कॉमन है, तो यहाँ पे यक्स प्लस वाई लिखिए और बराबर छाछठ, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, ग्यारह यहाँ पे लिख दीजिए यक्स प्लस वाई, यहाँ पे लिखिए छाछठ, अब ग्यारह क्या गुणा में भाग इधर करें पक्षांतर बटा में आ जाएगा, तो यक्स प्लस वाई बराबर कितना हो जाएगा, ग्यारह का भाग छाछठ में देंगे तो छः आ जाएगा, और जैसे ही ये छः आएगा तो इसको समीकरण नंबर आप एक मान लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब दूसरे शर्त, अब यहाँ पे लिखिएगा, देखिए पहले सवाल देख लेते हैं, छाछठ है। अब यहाँ से पढ़िए, यदि संख्या के अंकों का अंतर दो हो, तो यहाँ पे लिखिएगा द्वितीय शर्तानुसार, यहाँ पे क्या लिखेंगे, अब यहाँ पे द्वितीय शर्त अनुसार, शर्त अनुसार, ठीक है, अनुसार। अब जैसे दूसरा शर्त क्या कर रहा है, दूसरा शर्त ये आपका है, यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है तो संख्या क्या माने आप, यहाँ पर संख्या माने ना दहाई का अंक यक्स इकाई का अंक, इन दोनों का अंतर कितना है दो, यहाँ पे चलिए लिखिए, ठीक है, फिर हल करके बताते हैं। यहाँ पे हो जाएगा यक्स माइनस वाई बराबर अंतर दिया है दो, और इसको मान लीजिएगा समीकरण नंबर दो, ठीक है। अब समीकरण एक और दो को आप हल कैसे करेंगे, देखिए आपको हल करके बताते हैं कि आप हल इसको कैसे करेंगे। यहाँ पे लिख लीजिएगा यक्स प्लस वाई बराबर छः है, ये समीकरण नंबर आपका एक है, और यक्स माइनस वाई बराबर कितना है दो है, समीकरण नंबर दो है। अब इसको हल करना है, देखिए कैसे हल करेंगे। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे वाई वाई यानी कोई एक कटना चाहिए, तो यहाँ पे लिखेंगे जोड़ने पर, जोड़ने पर, जब जोड़ने पर लिखेंगे तो चलिए इसको जोड़ लेते हैं और जोड़ के देखते हैं कि कितना आता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे जोड़ते हैं और देखते हैं।
देखिए यक्स यक्स जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो यक्स और प्लस वाई और माइनस वाई, तो ये घटेगा तो क्या हो जाएगा, कट जाएगा। और यहाँ छः दो कितना हो जाएगा, आठ, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, देखिए आठ, ठीक, और बटा के जब पक्षांतर करेंगे दो नीचे आ जाएगा, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, देखिए दो कहीं दो, दो चौक को आठ, तो यक्स का मान कितना आया फ्रेंड्स, यहाँ यक्स का मान आ गया आपका चार, ठीक है। बस काट पीट ज़्यादा मत कीजिएगा। देखिए यक्स का मान आया चार। आप अब यहाँ पे आपको क्या करना है, y का मान ज्ञात करना है। देखिए अब y का मान कैसे ज्ञात करेंगे, इस यक्स का मान समीकरण एक या दो किसी में से रख के आप हल कर लीजिएगा। तो देखिए इसको लिखेंगे कैसे, समीकरण एक में यक्स बराबर चार रखने पर, चलिए रख लेते हैं, समीकरण लिख लेते हैं। जिस समीकरण में रखना है उस समीकरण लिख लीजिए। एक में रखना है, एक वाला समीकरण यह है, तो देखिए यक्स प्लस वाई बराबर कितना छः, यक्स का मान यहाँ चार रख लीजिए और प्लस वाई कर लीजिए बराबर छः, वाई बराबर कितना आ जाएगा छः, पक्षांतर करके माइनस चार, तो वाई बराबर कितना छः में चार के दो, तो वाई का मान कितना आया फ्रेंड्स आपका दो आया। अब आपको क्या करना है, संख्या ज्ञात करना है ना। तो देखिए संख्या क्या माना है आप, आपका संख्या है यक दस यक्स प्लस वाई, तो आपको संख्या ज्ञात करना है। तो देखिए यहीं पे आपको हल कर लेते हैं, आप इसके नीचे हल कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे लिखेंगे संख्या, आपके आप इसके नीचे लिखिएगा, यहाँ पर संख्या क्या माने आप दस एक्स प्लस वाई है, ठीक है। अब यहाँ क्या करेंगे फ्रेंड्स, आप इसका मान बस रख लीजिए। देखिए दस गुणे एक्स का मान कितना है चार रख लीजिए, वाई का मान कितना है दो है तो दो रख लीजिए। देखिए करेंगे गुणा तो चालीस प्लस दो कितना आ जाएगा आपका, चालीस दो बयालीस, तो आपका संख्या क्या आया फ्रेंड्स बयालीस आया। और इसको इस प्रकार से आप घेर लीजिएगा और घेर के यहाँ पे आंसर लिख लीजिए, इसके बगल में लिख दीजिए या यहीं पे लिख लीजिएगा, ठीक है। जहाँ पे लिखना होगा आंसर लिख दीजिए या हिंदी में उत्तर लिख दीजिएगा, तभी पे आपका ये सही जवाब होगा। फ्रेंड्स ये प्रश्न कम से कम आपके बोर्ड की एग्जाम देता है तो कम से कम छः नंबर का देगा, और जैसे बताएं स्टेप बाय स्टेप यदि इस प्रकार से आप लगाते हैं तो आपको पूरे का पूरा नंबर मिलेगा। एक बार देख सकते हैं कितना साफ सुथरा लगा, इसी प्रकार से आपको साफ सुथरा पूरा प्रश्न को लगाना है, ठीक है। चलिए अब अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, देखिए अभी तीसरे नंबर का सवाल को लगाना है तो कैसे क्या करेंगे आप, देखिए यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या, एकदम उसी प्रकार जैसे बताएं फ्रेंड्स उसी तरह आपको हल करना है। प्रश्नोत्तर संख्या जैसे बता रहे हैं फ्रेंड्स, यदि आप इस प्रकार से पेपर में हल करके आ जाते हैं, ठीक है, तो आपका एक नंबर एग्जामिनर नहीं काटेगा, ठीक है। यदि सत्तर नंबर का पेपर है, आप पूरे प्रश्न करके आते हैं, सत्तर में सत्तर आपको पूरा देगा एग्जामिनर, ठीक है। यदि आप जिस प्रकार से बता रहे हैं उसी प्रकार से हल करके आते हैं तो देखिए आपका द्विघात समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके मूल और एक मूल जैसे है तीन और एक बटा के तीन हो, ठीक है। आपको क्या करना है, द्विघात समीकरण ज्ञात करना है। तो देखिए आप कैसे हल करेंगे, पहले मूल को लिख लीजिए। देखिए कैसे मूल लिखेंगे, यहाँ पे लिख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे मूल, पहला मूल लिखिए, पहला मूल, पहला मूल को मूल को हम कैसे दिखाते हैं, अल्फा से दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखिएगा दूसरा मूल, दूसरा मूल, इसको बीटा से दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे रख लीजिए, देखिए अब पहला मूल कितना दिया है, तीन, तो यहाँ पे तीन रख लीजिएगा। दूसरा मूल कितना दिया है, एक बटा के तीन, तो एक बटा के तीन रख लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स आपको द्विघात समीकरण ज्ञात करना है तो लिखिएगा द्विघात समीकरण, क्या लिखेंगे, द्विघात, द्विघात समीकरण। और द्विघात समीकरण बराबर देखिए आपको याद होना चाहिए ना, ये होता है यक्स माइनस अल्फा और यक्स माइनस बीटा, ये द्विघात समीकरण लिखने का सूत्र है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि आप इसका बस मान रख के आपको हल करना है। देखिए कैसे हल करेंगे, देखिए यहाँ पे यक्स रखिए माइनस अल्फा का मान कितना मान है तीन, और अगले में कितना है यक्स माइनस बीटा का मान कितना है एक बटा के तीन, एक बटा के तीन आप रख लीजिए। और देखिए द्विघात समीकरण जो होता है ये जीरो के बराबर होगा, तो इसको जीरो के बराबर दिखाते रहिएगा, ठीक है। अब गुणा कर लीजिए, देखिए यक्स के यक्स में करेंगे तो यक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस यक्स का एक बटा तीन में करेंगे तो यक्स बटा के तीन होगा, माइनस तीन का यक्स में करेंगे तीन यक्स हो जाएगा, और माइनस का माइनस में गुणा करेंगे प्लस तीन का एक बटा तीन में करेंगे, देखिए तीन से तीन कट जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा आपका एक और बराबर जीरो, ठीक। देखिए यक्स स्क्वायर तो यक्स स्क्वायर रहने दीजिए। यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए कि यक्स है, यहाँ पे यक्स है, तो ये सजाती होगा, तो इसको क्या करेंगे आप हल करेंगे। देखिए कैसे हल करेंगे, यहाँ पे समझने के लिए एक ले सकते हैं, तीन और एक का एलसीएम निकालेंगे तीन होगा, तीन का तीन में भाग देंगे एक, एक का गुणा करेंगे तो यक्स हो जाएगा माइनस एक का भाग तीन में देंगे, तीन का तितली के नाइन एक्स हो जाएगा, प्लस वन बराबर जीरो होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे आप, अब इस तीन का क्या करेंगे, इधर गुणा कर लीजिए। देखिए तीन का, चलिए पहले इसको हल कर लेते हैं, यक्स स्क्वायर माइनस नौ कितना हो जाएगा, माइनस माइनस जोड़ते हैं, चिन्ह माइनस का रखते हैं, तो दस एक्स बटा के तीन प्लस वन बराबर जीरो। अब देखिए तीन का यहाँ पे गुणा करेंगे, तीन का देखिए तीन का करेंगे या यहाँ पे समझने के लिए एक ले सकते हैं, चलिए एक ले लेते हैं, एक तीन एक का एलसीएम निकालेंगे कितना होगा, तीन होगा, ठीक है। एलसीएम निकाल लिए आप, एक का भाग तीन में देंगे तो देखिए तीन एक्स स्क्वायर माइनस ये कितना हो जाएगा दस एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। अब तीन का इधर तिरिया गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स प्लस तीन और तीन का यहाँ गुणा करेंगे तिरिया के तो जीरो हो जाएगा। और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका द्विघात समीकरण होगा। तो इस प्रकार इसको घेर दीजिएगा और यहीं पे लिख दीजिएगा द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण। जब आंसर आ गया फ्रेंड्स तो उसको काला पेन या स्केच से लिख दीजिएगा और यही क्या हो जाएगा आपका उत्तर होगा। आप इसे उत्तर लिखिए या इंग्लिश में आंसर भी लिख देंगे तो यही आपका आंसर होगा। देखिए फ्रेंड्स कितना साफ सुथरा प्रश्न को लगाएगा, तो इसी प्रकार आपको प्रश्न को लगाना है, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। फ्रेंड्स आपका चौथा नंबर का सवाल है, देखिए कैसे लिखेंगे इसको, सवाल को कैसे आप हल करेंगे। यहाँ पर लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या, ठीक है, प्रश्नोत्तर संख्या।
और क्या है प्रश्नोत्तर संख्या का होता है, ये चार है तो यहाँ पे चार कर लीजिएगा, ठीक है। और इस तरह आप इसको घेर लीजिएगा, ठीक है। घेरने के बाद अब देखिए एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्षों के निर्देशांक इतना इतना है। तो इस बिंदु का आप क्या करेंगे, पहले लिख लीजिएगा, इसको मानना होगा तो अपने तरफ से मान के भी लिख सकते हैं। यहाँ पे कैसे लिख लेंगे, यहाँ पे यहाँ पे दिया है, क्या दिया है, दिया है, दिया है। अब त्रिभुज का दिया है फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से आप यदि और अच्छे से लगाना है तो यहाँ पे आप एक त्रिभुज बना सकते हैं। देखिए इस तरह त्रिभुज बना लीजिएगा समझने के लिए, और यहाँ पे लिखिए ए बी सी लिख लीजिएगा। लिखने के बाद इसका निर्देशांक लिख लीजिएगा, देखिए अपने क्रम से लिख लीजिएगा, A comma B plus C लिख लीजिएगा। अगले में क्या लिखेंगे, B comma C plus A, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से यदि बता देते हैं ना तो आप एग्जामिनर तुरंत देख के साफ सुथरा देखेगा तुरंत आपको नंबर दे देगा, ठीक है। उतना चेक करने के लिए उन लोगों के पास समय नहीं होता, ठीक है। C comma A plus B इस तरह निर्देशांक लिख लेंगे। लिखने के बाद देखिए ए बराबर यहाँ पे कितना लिखे हैं आप, ए बराबर देखिए क्या है आपका, A comma B plus C है, लिख लीजिए। और बी बराबर क्या है आपका, B comma C plus A लिख लीजिएगा, ठीक है। और सी का है तो सी को यहाँ पे लिख लीजिए, सी बराबर कितना है आपका, सी कोष्ट कामा ए प्लस बी लिखिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है अगला स्टेप में, अब क्या करना है कि यहाँ पे आप यक्स वन मान लीजिए इसको, और इसको पूरा वाई वन, इसको यक्स टू, इसको वाई टू, इसको यक्स थ्री, इसको वाई थ्री मान लीजिएगा। मानने के बाद देखिए फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, अब क्या करना है कि यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल, यानी लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। अब क्षेत्रफल का फार्मूला याद होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स क्षेत्रफल का फार्मूला क्या है लिख के बताते हैं आपको, चलिए लिख लीजिए। यहाँ पे आपका फार्मूला होगा, चलिए यहाँ पे लिख के बताते हैं आपको, यहीं से लिख देते हैं, ठीक है। यहीं पे लिख लीजिएगा। देखिए एक बटा के दो कोष्ट में यक्स वन कोष्ट में Y two minus Y three होगा, plus X two Y three minus Y one होगा, plus X three Y three minus Y one होगा। इस तरह लिखने के बाद अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है आपको, अब दूसरे पेन का यूज कीजिएगा, यहाँ पे लिखिएगा एक बटा के दो, ठीक। यक्स वन का मान कितना है, ए है तो ए मानिए, ठीक है। वाई टू का मान कितना है, वाई टू का मान है C plus C plus A minus Y three का मान कितना है, देखिए वाई थ्री का है ए प्लस बी है ना, तो यहाँ पे कोष्टक में आप दिखा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ए प्लस बी है तो यहाँ पे लिखिएगा माइनस है तो कोष्टक बना लीजिए, ए प्लस बी बना लीजिएगा, ठीक है। दो कोष्टक बना सकते हैं, ठीक है, इस तरह बना लीजिएगा। प्लस यक्स टू का मान कितना है फ्रेंड्स, यक्स टू का है बी, यहाँ पे बी लिखिए और कोष्टक बनाइए। वाई थ्री का मान कितना है, A plus B minus Y one का मान कितना है फ्रेंड्स, वाई वन का है बी प्लस, कोष्टक में बना लीजिएगा, ठीक है, बी प्लस सी कोष्टक बना लीजिए। प्लस यक्स थ्री का कितना है फ्रेंड्स, देखिए यक्स थ्री का लिख लीजिए, इसको नीचे से लिखते हैं इसलिए कि इतनी जगह में हो नहीं पाएगा, ठीक है। चलिए इतने जगह में नहीं हो पाएगा, या लिखते हैं पहले एक्स थ्री का मान कितना है फ्रेंड्स, एक्स थ्री का है सी, यहाँ सी लिखिएगा और कोष्टक बनाइएगा। वाई थ्री का मान कितना है, सॉरी दोस्तों यहाँ form y one minus y two होगा, ठीक है, y one minus y two, ठीक है। इस तरह थोड़ा गलती मत कीजिएगा, फार्मूला अच्छे से लिखिएगा। वाई वन का मान है b plus c minus y two का मान कितना है, वाई टू का है सी प्लस ए, तो कोष्टक में सी, कोष्टक में सी प्लस ए, इस तरह करके कोष्टक बड़ा कोष्टक बना लीजिएगा। अब इसको हल कर लीजिएगा, देखिए कैसे हल कर रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन था ये वाला। देखिए एक बटा के दो कोष्टक, ठीक है, यहाँ पे लिखिएगा ए कोष्ट में, देखिए सी प्लस ए, जब कोष्टक के बाद माइनस का चिन्ह होगा तो अंदर का चिन्ह बदल जाएगा, तो माइनस ए माइनस बी हो जाएगा, प्लस यहाँ पे बी लिखिएगा, यहाँ पे लिखिएगा ए प्लस बी, कोष्टक के बाद माइनस का चिन्ह अंदर का चिन्ह बदल दीजिए, माइनस बी माइनस सी हो जाएगा, यहाँ पे प्लस सी है कोष्ट में, B plus C minus C minus A, ठीक है, अंदर का कोष्टक और अंदर का सभी चिन्ह बदल जाते हैं यदि माइनस चिन्ह होता है। देखिए एक बटा के दो, यहाँ पे क्या करेंगे ए, देखिए ए से एक कट जाएगा, ए में से जाएगा जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे सी माइनस बी लिखेंगे, प्लस इसी तरह बी, यहाँ पे देखिए ए लिखेंगे और बी प्लस एक माइनस कट जाएगा तो ए माइनस सी हो जाएगा, प्लस यहाँ पे सी है कोष्ट में, देखिए यहाँ पे बी है तो बी बिना ए, सी में सी जाएगा कट जाएगा तो यहाँ पे बी माइनस ए हो जाएगा और ये कोष्टक बंद। अब क्या करें गुणा कर लीजिए, देखिए एक बटा के दो, यहाँ पे ए का गुणा सी में करना है तो ए सी हो जाएगा माइनस ए बी होगा, बी का ए में करेंगे तो ए बी होगा और ये क्या हो जाएगा बी सी हो जाएगा, यहाँ गुणा करेंगे तो बी सी हो जाएगा माइनस ए सी हो जाएगा, ए सी होगा, ठीक है, कोष्टक बंद कर लीजिए। यहाँ एक बटा के दो लिखेंगे, देखिए यहाँ पे ए सी है प्लस में है, ए सी क्या है आपका प्लस में है, तो यहाँ पे प्लस ए सी है माइनस ए सी, तो ये इससे कट जाएगा, ठीक है, माइनस ए बी है और प्लस ए बी, तो ये इससे कट जाएगा, माइनस बी सी है यहाँ प्लस बी सी है तो ये इससे कट जाएगा, तो कुल मिला के बचेगा कितना जीरो। और जब इसका आपस में एक बटा दो का जीरो में गुणा करेंगे क्या हो जाएगा जीरो, तो इसका क्षेत्रफल क्या आएगा फ्रेंड्स जीरो आएगा, ठीक है। और ये जब जीरो आएगा तो ये क्या हो जाएगा आपका संरेख होगा, क्या होगा संरेख होगा, ठीक है। फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि साइन बहत्तर अंश प्लस कास बहत्तर अंश अपान कास अट्ठारह अंश प्लस साइन अट्ठारह अंश। देखिए इस सवाल को ऐसे लगाएंगे, पहले आप प्रश्नोत्तर संख्या लिखिएगा आप कॉपी पे अपने, प्रश्नोत्तर संख्या पांचवा नंबर का पांचवा नंबर इस तरह साफ सुथरा लिख लीजिएगा आप। इसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे सवाल को पहले एक बार लिख लीजिए, कितना है साइन बहत्तर प्लस कास बहत्तर अंश लिखिएगा, अपान कितना दिया है आपका कास अट्ठारह अंश प्लस साइन अट्ठारह अंश। अब देखिए इस सवाल को लगाएंगे कैसे, चलिए लगाते हैं, देखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे सवाल को देख सकते हैं कैसे लगा रहे हैं, देखिए, ठीक है। देखिए अब फ्रेंड्स क्या करना है कि जब ऐसा सवाल दे तो पहले ऊपर नीचे का योग करके देख लीजिए कितना आ रहा है। देखिए आठ दो दस, सात एक आठ एक नौ, नब्बे ये भी आएगा, इसका भी जोड़ेंगे तो नब्बे। तो आप ऊपर अंश और हर में से किसी एक को ही चेंज कीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए हम अंश को इसी प्रकार रहने देते हैं, देखिए साइन बहत्तर अंश प्लस, ठीक है, कास बहत्तर अंश इसी प्रकार रहने देते हैं। देखिए हर में कैसे हल करेंगे इसको, यहाँ पे कास कितना है, कास अट्ठारह अंश है ना, तो यहाँ पे कितना लिख सकते हैं, कास नब्बे माइनस अट्ठारह अंश के जगह कितना लिख सकते हैं, यहाँ पे बहत्तर, यानी कि नब्बे में से बहत्तर घटाएंगे तो अट्ठारह आ जाएगा आपका। प्लस इसी तरह यहाँ पे साइन है तो साइन लिखिए, यहाँ पे लिखिए नब्बे माइनस अट्ठारह अंश की जगह, मतलब अट्ठारह की जगह कितना लिखेंगे, बहत्तर घटा देंगे। जब आप बहत्तर घटाएंगे तो फिर आपका अट्ठारह अंश आ जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगला स्टेप, यहाँ पे लिखिएगा साइन बहत्तर अंश प्लस कास बहत्तर लिख लीजिए अंश में, हर में देखिए आपको पता होगा कि कास नब्बे माइनस थीटा को क्या लिख सकते हैं, कास नब्बे माइनस थीटा को साइन थीटा। अब देखिए इसको लिखना रहेगा तो आप यहाँ बगल में इस प्रकार चूकी करके लिख दीजिएगा, कास फार्मूला जरूर लिखा जाता है फ्रेंड्स। तो कास नब्बे माइनस थीटा को क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा, ठीक है। और साइन नब्बे माइनस थीटा रहेगा तो इसको क्या लिख सकते हैं, कास थीटा। अदम जैसे बोर्ड में एग्जाम में आपको लिखना है फ्रेंड्स, उसी प्रकार से आपको बता रहे हैं कि कैसे आपको बोर्ड के एग्जाम में कॉपी लिखना है और सवाल को हल करना है। तो इस तरह जो जिस फार्मूला का प्रयोग कीजिएगा उस फार्मूला को इस तरह कोष्टक में किसी दूसरे पेन से दिखा दीजिएगा जिससे एग्जामिनर समझ जाए। कास नब्बे माइनस थीटा क्या लिख सकते हैं, साइन, यहाँ बहत्तर हो जाएगा, साइन नब्बे माइनस है तो इसको क्या लिख सकते हैं, कास बहत्तर हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे अंश में साइन बहत्तर प्लस कास बहत्तर, साइन बहत्तर प्लस कास बहत्तर, हर और अंश में सभी बराबर हो गए। ये पूरा मान जो होगा ये इससे पूरा कट जाएगा और कटेगा तो बचेगा कितना फ्रेंड्स, आपका एक बचेगा। जब एक बचेगा तो इसी को आप कोष्टक में इस तरह आप भर लीजिएगा और लिख दीजिएगा आंसर, ये बगल में लिख दीजिएगा आंसर, ठीक है। इंग्लिश में लिखिए, हिंदी में कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, आंसर लिखते समय। तो फ्रेंड्स इस सवाल को आप इतने सिंपल तरीका से लगाएंगे, बस आपको ध्यान क्या देना है, यदि किसी फार्मूला का प्रयोग करते हैं तो इसको बगल में कोष्टक बना के लिख लीजिएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए आपका छठवां नंबर का सवाल है और इस सवाल को कैसे लगाएंगे कि 10 मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक टेबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण 60 अंश है और इसके पाद का अवनमन कोण 45 अंश है, टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या, पहले प्रश्नोत्तर संख्या छठा नंबर का छठ दे दीजिएगा, इस तरह आप इसको कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए इसको करना कैसे है, पहले आप इस सवाल को लगाने से पहले इसका चित्र बनाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए 10 मीटर ऊंचे भवन है ना, तो 10 मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक टेबल टावर, देखिए फ्रेंड्स जब भी आपका टावर होगा तो भवन से ऊंचा होगा, तो इस प्रकार से यहाँ पे देखिए बना के आपको बताते हैं पहले, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए कैसे बनाना है चित्र, यदि चित्र बना लेंगे तो सवाल लग जाएगा, ठीक है, और एग्जामिनर चित्र देख के ही आपको नंबर दे देगा। देखिए जब भी आपका टावर रहेगा तो भवन से ऊंचा रहेगा, तो पहले इस तरह स्केल से आप सीधा लाइन खींच लीजिएगा, ठीक है, खींच लेंगे। और फ्रेंड्स आपको क्या होगा, जब भी भवन होगा तो टावर से छोटा होगा तो टावर इस तरह बना लीजिएगा, ठीक। बनाने के बाद इसको आपस में मिला लीजिएगा। और देखिए ठीक है, हो गया। 10 मीटर भवन है तो देखिए यहाँ पे लिख दीजिएगा हिंदी में कि आपका भवन क्या है, भवन, भवन लिख लीजिएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि टावर ये हो गया आपका। तो 10 मीटर है तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी दूरी कितना है, 10 मीटर। तो इस तरह करके आप अच्छे से 10 मीटर दिखा दीजिएगा, 10 मीटर हो गया, ठीक है। शिखर के एक टावर से शिखर के उन्नयन कोण कितना है, कह रहा है 10 मीटर ऊंचे भवन के शिखर, यानी शिखर ये भवन का शिखर ये है, ठीक है। टेबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण, यानी कि ये टावर है इसके शिखर का उन्नयन कोण, ये उन्नयन कोण मतलब होता है नीचे से ऊपर देखना। तो देखिए यहाँ नीचे से ऊपर देखेंगे तो इसको आप ऐसे देख रहे हैं, ठीक है। जैसे ही इसको देखेंगे तो आप ऐसे मिला लीजिएगा, ठीक। कितने अंश का कोण बन रहा है, 60 अंश का, तो यहाँ पे 60 अंश बना लीजिएगा, ठीक है। और इसके पाद का अवनमन कोण, अवनमन कोण मतलब हुआ कि यहाँ से इसके पाद को देख रहे हैं तो इसको दूसरे थोड़ा सा खींच सकते हैं। चलिए अब इसको यहाँ से मिला लीजिएगा, ठीक है, इसको यहाँ से मिला लीजिए। अवनमन कोण का मतलब हुआ कि ये बनेगा 45 अंश, ठीक। जैसे ये 45 अंश बनेगा तो ये रेखा ये रेखा समांतर होती है, तो 45 अंश ये हो जाएगा एकांतर कोण के नियम से, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको पूछ रहा है टावर की ऊंचाई पूछ रहा है ना, तो अब देखिए टावर की ऊंचाई पूछ रहा है तो यहाँ से लेके यहाँ तक आप मान लीजिएगा टावर की ऊंचाई है। और टावर की ऊंचाई क्या मानेंगे आप, मान लीजिएगा स्मॉल एच या कैपिटल एच मानिएगा, ठीक, कैपिटल एच मीटर मान लीजिएगा, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे 10 है तो इसका मतलब ये 10 यहाँ से लेके यहाँ तक ये 10 हो जाएगा आपका, ठीक है, 10 हो गया। और देखिए फ्रेंड्स ये जब दूरी कितना होगा तो पूरा ये कैपिटल एच, एच में से ये 10 घटा दीजिए, तो एच में से क्या करेंगे 10 घटा देंगे, ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक हो जाएगा। अब इसका नाम मान लीजिएगा अपने तरफ से, देखिए ए बी सी, यहाँ पे ये है तो इसका नाम मान लीजिएगा डी, ठीक, और इसका नाम मान लीजिएगा ई। अब इसी को हल करके आपको ज्ञात करना है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसके आधार का तो कुछ दिया नहीं है, तो इसके आधार को आप मान लीजिएगा यक्स मीटर अपने तरफ से, ठीक है। अब देखिए जब ये चित्र आप साफ सुथरा बना देंगे ना, तो अब यहाँ पर लगाएंगे कैसे सवाल को। देखिए जब चित्र बन गया तो सवाल देखिए कैसे लगेगा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स क्या करेंगे कि मान लेंगे अपने तरफ से, क्या मानेंगे देखिए यहाँ पे मानिएगा माना, ठीक, यहाँ मान लीजिएगा कि भव टावर की ऊंचाई कितना माने हैं, टावर की ऊंचाई कितना आपका है, एच मीटर है, तो यहाँ पे लिखेंगे एच मीटर, बस मान लीजिए, बस एक मान लीजिएगा, ठीक है। और भवन का ये है, बस एक चीज़ हमको मानना है, जो ज्ञात करना है उसी को मान लिया जाता है। अब फिर चित्र बनाया साफ सुथरा तो एग्जामर देख लेगा, समझ जाएगा। अब देखिए क्या करेंगे इस, और फिर देखिए भवन, यहाँ पे लिख सकते हैं कि भवन एवं टावर के बीच की दूरी, टावर के बीच की दूरी कितना है, यक्स मीटर है, तो यक्स मीटर मान लेंगे। बस यही दो चीज़ मानना है आपको। अब क्या करेंगे, अब इसको हल करना है ना, देखिए अब यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज, इस त्रिभुज में एक हल कीजिए, फिर इस त्रिभुज में हल कीजिएगा। तो त्रिभुज देखिए ए बी सी है, तो लिखेंगे ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में लिखेंगे। तो देखिए अब क्या है कि देखिए यहाँ पर लंब पता है और आधार पता है, तो कौन सा फार्मूला लगेगा, टेन, टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटा के आधार होता है, फार्मूला लिख लीजिए लंब बटा के आधार। अब देखिए लंब क्या है आपका, ए बी है तो ए बी दिखाएंगे, और क्या है बी सी है तो बी सी दिखा लीजिए। तो यहाँ पर टेन थीटा का मान कितना लेना, पैंतालीस अंश रख लीजिए। ए बी का मान कितना है, दस है, और बी सी का मान कितना है, यक्स है। टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होगा फ्रेंड्स, देखिए अब इसको रखें, टेन पैंतालीस अंश का मान होगा एक, यहाँ पर होगा दस बटा के यक्स, तिर्यक गुणा करेंगे, यक्स का एक में करेंगे यक्स, और यहाँ पे हो जाएगा दस मीटर। यहाँ पे आपको पता चल गया कि इसका कितना आया है आपको दस मीटर यक्स का मान। तो फ्रेंड्स यहाँ चित्र में देखेंगे बी सी बराबर यक्स है तो ए बी बराबर ए डी बराबर भी यक्स ही होगा। क्यों होगा कि ये आधार जितना है दूरी आपस में बराबर होता है, ये भी यक्स होगा। अब देखिए अब इस त्रिभुज में आप हल कीजिए, कैसे हल करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ए डी ई में, ए डी ई में लिखेंगे। यहाँ भी देखिए ये लंब पता है आधार पता है तो टेन वाला ही फार्मूला लगेगा, तो यहाँ पे लिखिएगा टेन। चलिए यहाँ पे दिखाते हैं आपको, यहाँ पे लिखिएगा टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटा के आधा लिखिएगा, आधा लिखिएगा। यहाँ पे लंब देख लीजिए क्या है आपका, ईडी है। देखिए यहाँ पे पहले चित्र अच्छे से देख लीजिए, ईडी है ना, ईडी लंब हो गया, आधार एडी है, तो ईडी बटा के एडी लिख लीजिए। क्या लिखेंगे आप, ईडी बटा के एडी, ठीक लिख लीजिए। अब टेन थीटा के जगह पे यहाँ पे देख लीजिए कितना है, थीटा के जगह पे साठ है तो साठ रखिएगा, यहाँ पे हो जाएगा आपका साठ अंश। ईडी का मान कितना, ईडी का मान है एच माइनस दस, एच माइनस दस रखिएगा, एच माइनस दस। और ए डी का मान यक्स का मान कितना आया है आपका, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ए डी का मान यक्स है तो यक्स रख लीजिए। टेन साठ अंश का मान कितना होता है फ्रेंड्स, टेन साठ अंश का मान होता है करड़ी में तीन, यहाँ पे कैपिटल एच माइनस दस और इसमें एक्स का मान कितना आया है आपका दस आया तो दस रख लीजिए। अब तिर्यक गुणा कर लीजिए खाली, जब इसका गुणा करेंगे कड़ी तीन में तो दस कड़ी में तीन होगा और यहाँ पे एच माइनस दस होगा। अब पक्षांतर कर लीजिए, कड़ी में तीन, दस को पक्षांतर प्लस दस एच हो जाएगा। अब दोनों में दस कामन है तो दस कामन ले लीजिए, चलिए दस कामन ले लेते हैं, ठीक। यहाँ पे दस कामन लेंगे तो क्या हो जाएगा, दस करोड़ी में तीन प्लस वन एच हो जाएगा। अब देखिए एच का मान ये आया है ना, तो इसको आप इस तरह घेर लीजिएगा, इतना ही पर रहने दीजिएगा। या आवश्यकता पड़े तो कड़ी तीन का मान भी रख के आप आगे हल कर सकते हैं। यदि सवाल में कड़ी तीन का मान दिया है तो रखिएगा, नहीं दिया है तो मत रखिएगा। यहाँ पर लिखिएगा आंसर, आंसर लिखिएगा। यहाँ पर लिखिए आंसर लिखने के बाद टावर की ऊंचाई, टावर की ऊंचाई, ऊंचाई कैपिटल एच बराबर क्या हो जाएगा दस कोष्ठ में कड़ी में तीन प्लस वन मीटर, ठीक। और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर। यदि आवश्यकता, यदि सवाल में कड़ी तीन का मान दिया होगा तो कड़ी तीन का मान रख के इसके आगे भी आप एक स्टेप हल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से देखिए कितने साफ सुथरा सवाल लगा है, तो इस प्रकार से लगा सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, देख लीजिए पहले पूरा सवाल को देख लीजिए कैसे हल किए। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, दी गई आकृति में एक चतुर्थांश ओ पी बी क्यू के अंतर्गत एक वर्ग ओ ए बी सी बना है। यदि ओ ए बराबर 20 सेंटीमीटर है तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने चित्र है, इसमें आपका ओ ए बी सी, देखिए ओ ए बी सी क्या है आपका एक वर्ग है। यहाँ ओ ए बराबर कितना दिया, यहाँ से लेके यहाँ तक दिया है 20 सेंटीमीटर। कितना दिया है फ्रेंड्स, 20 सेंटीमीटर। अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए पहले यहाँ पे लिख लीजिएगा प्रश्न, प्रश्नोत्तर संख्या, ठीक है, प्रश्नोत्तर संख्या क्या लिखेंगे सात, ठीक है, लिख लीजिएगा यहाँ पे। लिखने के बाद आप इस चित्र को आप इस कॉपी पे बना लीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे बना के दिखाते हैं आपको कैसे बनाना है। देखिए इस प्रकार से आप बना लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए इस प्रकार से बना लेते हैं, ठीक है। देखिए ऐसे बना लीजिएगा, ठीक, थोड़ा साफ सुथरा सा आप बनाएगा, ये आप बना लीजिएगा, ठीक है। दो पेन से आप यूज करके बना सकते हैं। यहाँ पे ओ ए, देखिए ओ ए हम बना के दिखाते हैं फ्रेंड्स, क्यू पी, ठीक है। यहाँ पे ये दिया है बीस सेंटीमीटर, ये आपका ऐसे बनाया है। देखिए ये बन गया चित्र। अब देखिए जैसे चित्र बना लेंगे पेपर पे तो आप हल कैसे करेंगे। अब इस सवाल को हल करना है तो देखिए यहाँ पे ओ ए दिया है तो यहाँ पे लिख लीजिएगा कि ओ ए बी, देखिए यहाँ पे क्या दिया है कि ओ एक वर्ग यानी कि ओ ए बी सी बराबर वर्ग क्या है, ये चतुर्भुज बना लीजिएगा, ठीक है। चतुर्भुज ओ ए बी सी क्या है आपका एक वर्ग है। अब एक वर्ग में चारों भुजाएं क्या होती है, बराबर होती है। यहाँ पे आपका ओ ए बराबर दिया है कितना, 20 सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पे 20 सेंटीमीटर लिख लेंगे। अब यहाँ पे जो ओ ए ए है ये क्या है, भुजा है, ठीक है, ये आपका भुजा है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है कि इस सवाल को लगाने के लिए जो यहाँ डॉट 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 ऐसे करके दिया है, ये आपका क्या है कि यहाँ से ये देखेंगे तो एक वृत्त के आकार का आते है, ओ भी क्या है आपका एक त्रिज्या है। और इस वर्ग में देखेंगे वर्ग में क्या है आपका विकर्ण है। तो देखिए यहाँ पे पहले वर्ग का विकर्ण निकालिएगा, वर्ग का विकर्ण, देखिए वर्ग का विकर्ण जो है ओ बी बराबर होगा करणी में दो गुणे भुजा। ये फार्मूला होता है, याद रखिएगा, करणी में दो गुणे भुजा। यहाँ पे करणी में दो है, भुजा का मान कितना है, बीस है। यहाँ पे लिखेंगे फ्रेंड्स कितना, बीस करणी में दो सेंटीमीटर। ठीक है, ओ बी बराबर आया। ये ओ बी को ही हम क्या बोलेंगे, त्रिज्या बोलेंगे। तो यहाँ पे लिख सकते हैं इसी को हम त्रिज्या, यानी कि आपका त्रिज्या कितना, ओ बी और त्रिज्या को हम किससे दिखाते हैं, आर से दिखाते हैं। तो आर बराबर इतना आ गया। अब हमको ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो पहले क्या करते हैं कि हम वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात कर लेते हैं और वर्ग के क्षेत्रफल में से इस त्रिज्यखंड का हम क्षेत्रफल निकाल लेंगे। ठीक है, तो चलिए निकालते हैं। देखिए पहले हम क्या करते हैं, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। देखिए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होगा आपका, त्रिज्या खंड, त्रिज्यखंड देखिए क्या है, ओ बी, देखिए ओ क्यू बी पी का क्षेत्रफल बराबर, देखिए फार्मूला क्या होता है, थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे, और देखिए ये वृत्त का क्षेत्रफल का पूरा फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। यहाँ पे थीटा का मान कितना लगेगा, देखिए फ्रेंड्स ये वर्ग है तो वर्ग का मतलब ये क्या बनेगा, यहाँ पे जो कोण बनेगा आपका नब्बे अंश बनता है, तो यहाँ पे नब्बे अंश ले लीजिए और बटा के तीन सौ साठ ले लीजिए गुणा। और देखिए फ्रेंड्स इस सवाल में आपको पाई का मान दिया है तीन दशमलव एक चार, तो यहाँ पाई का मान रखिए तीन दशमलव एक चार। कितना रखना है आपको, तीन दशमलव एक चार और गुणे आर का मान कितना आया है, जो यहाँ पे त्रिज्या है वही आर का मान है, यानी कि बीस करड़ी में दो का स्क्वायर। अब इसी को हल कीजिए फ्रेंड्स, देखिए कैसे हल करेंगे। देखिए यहाँ पे देख लीजिए पूरा सवाल को आप, देखिए जीरो से जीरो कटेगा, नौ के नौ चौको छत्तीस होगा, यानी एक बटा के चार होगा, और गुणा कितना होगा तीन दशमलव एक चार गुणे इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए बीस का करेंगे तो बीस गुणे बीस होगा दो बार, और करड़ी दो का स्क्वायर करेंगे तो करड़ी दो होगा। अब देखिए चार के हम चार, चार पचे बीस, अब गुणा कर लीजिए, देखिए पाँच दूना के दस, यानी कि हो जाएगा यहाँ पे दो सौ। ठीक है, देखिए दो दूना के चालीस हो जाएगा, मतलब पाँच का बीस में करेंगे पाँच दूना के दस सौ होगा, सौ का दो में करेंगे दो सौ, और गुणे तीन दशमलव एक चार। अब यहाँ पे गुणा करना है फ्रेंड्स, देखिए कैसे गुणा करेंगे, गुणा कर लीजिए। देखिए दो का करें दो चौक को आठ, दो एक हम दो, दो तीन छः, दो को जीरो, दो को जीरो बढ़ा लीजिए, दो अंक पे दशमलव है, देखिए दशमलव है तो दशमलव यहाँ पे लगा दीजिए, यानी कुल मिला कर है छः सौ अट्ठाईस। ठीक है, छः सौ अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आया आपका त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। अब फ्रेंड्स क्या करेंगे, देखिए यहाँ चित्र देख सकते हैं कि हम पूरे ही त्रिज्यखंड का निकाल, अब वो यहाँ पे क्या करेंगे, वर्ग का निकालेंगे, इसलिए कि आपको छायांकित भाग का क्षेत्रफल, देखिए यहाँ पे लिख रहा है छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो आप क्या कीजिएगा, वर्ग, इस वर्ग का क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा। यहाँ वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा फ्रेंड्स, वर्ग का क्षेत्रफल, फार्मूला क्या होता है वर्ग क्षेत्रफल, भुजा का स्क्वायर होता है। और भुजा है कितना फ्रेंड्स, तो भुजा ओ ए है, देखिए ओ ए बराबर कितना 20 सेंटीमीटर, तो यहाँ 20 रख के हल कीजिए इसको, यहाँ पर रखेंगे 20 का स्क्वायर, और 20 का स्क्वायर फ्रेंड्स कितना होगा 400, और ये क्या हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। ठीक है, देखिए अब वर्ग का निकल गया, पूरा त्रिज्यखंड का निकला। अब हमको छायांकित भाग का निकलना है, तो हम पूरे त्रिज्यखंड में से इस वर्ग को निकाल देंगे तो सिर्फ यही भाग बचेगा। तो देखिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, यहाँ पर लिखेंगे छायांकित भाग, छायांकित भाग का, छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल में से क्या करेंगे, चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पे लिखिए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्य खंड, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल माइनस वर्ग का क्षेत्रफल। ठीक है, अब यहाँ पे लिख लीजिए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कितना है 628 है, तो यहाँ पे लिखिएगा 628 माइनस 400, अब घटा दीजिए, देखिए 8 होगा, 2 होगा, 6 में 2 गए 2, 228 सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। फ्रेंड्स ये आपके बोर्ड के एग्जाम में एकदम सेम टू सेम यही सवाल पूछेगा फ्रेंड्स। तो आपका जवाब कितना आया फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 228 सेंटीमीटर स्क्वायर आया। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने आठवां नंबर का सवाल है कि एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार की परिधि 24 पाई सेंटीमीटर तथा ऊर्ध्वाधर ऊंचाई 5 सेंटीमीटर है, शंकु का आयतन ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स शंकु कैसे बनेगा, तो शंकु देखिए ऐसे बनता है, ये आपका क्या है, शंकु है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये क्या है आपका त्रिज्या होगा और ये आपकी क्या होगी ऊंचाई होगी, ये, ये ऊंचाई होती है, ये तिर्यक ऊंचाई होती है। ठीक है, अब यहाँ पे दिया है कि परिधि, आधार की परिधि का मतलब होता है सिर्फ इसका। ठीक है, यहाँ पे लिखिए, देखिए हल कैसे करेंगे, लिखेंगे शंकु के आधार की परिधि, परिधि बराबर फार्मूला क्या होगा, देखिए आधार की परिधि मतलब वृत्त है तो टू पाई आर होगा। शंकु के आधार की परिधि कितना दिया है चौबीस, चौबीस पाई है, यहाँ पर रखेंगे टू पाई का मान रख लीजिए फ्रेंड्स, बाईस बटा के सात रखिए, यहाँ पे आर रख लीजिए। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स और सॉरी दोस्तों यहाँ पे आप इसको कैसे हल करेंगे, चलिए इसको हल करके बताते हैं। देखिए चौबीस पाई का मान कितना रखेंगे, बाईस बटा के सात रख लीजिए, ठीक है, दो गुणे बाईस बटा के सात। यहाँ डायरेक्ट फ्रेंड्स आपको बता दें पाई से पाई कट सकता था, लेकिन हम बाईस बटा के सात रख दिए, इसीलिए इधर भी हम ज़्यादा काट पीट नहीं करना है ना, पे-, पेपर में आपको ज़्यादा काट पीट नहीं करना है, इसलिए पाई का मान भी बाईस बटा के सात रख के काट सकते हैं। देखिए ठीक है, अब देखिए कैसे करें, बाईस बटा के सात से बाईस बटा सात कट जाएगा। अब आर का मान ज्ञात करना है तो देखिए चौबीस दो को पक्षांतर करेंगे दो आ जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है। अब आर का मान अब कितना हो जाएगा, भाग दे लीजिए, तो भाग देंगे कितना होगा बारह आर, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे बारह, अब सेंटीमीटर में लिखा है तो सेंटीमीटर में लिख लीजिए, ये हो गया आपका आर का मान सेंटीमीटर में, यानी कि बारह सेंटीमीटर। अब फ्रेंड्स पूछ रहे हैं आयतन, शंकु का आयतन क्या होगा, तो देखिए शंकु का आयतन का फार्मूला यहाँ पे लगाइए। देखिए शंकु का आयतन, शंकु का आयतन बराबर फार्मूला होता है एक बटा के तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। देखिए एक बटा के तीन और यहाँ पे क्या करेंगे, पाई रहने दीजिए, पाई के रूप में आंसर ज्ञात कर लेते हैं। देखिए आर का मान कितना आया है बारह, बारह के स्क्वायर गुणे एच का मान कितना दिया है, तो फ्रेंड्स यहाँ एच का मान आपको दिखा देते हैं कितना दिया है। देखिए ऊंचाई कितना लिखा है यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर, तो यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर आप लिख लीजिए। चलिए यहाँ पे लिख के हल कर लीजिए आप, पाँच है तो पाँच रख लीजिए। चलिए एक बटा के तीन यहाँ पे पाई है गुणे बारह के स्क्वायर कितना होगा एक सौ चौवालीस होगा और गुणे पाँच होगा। देखिए तीन से कटाइए, तीन कम तीन, तीन चौको बारह, ठीक है, और चौबीस तीन आठ चौबीस हो जाएगा, ठीक है। अब गुणा कर लीजिए, तीन चौको बारह, चौबीस, तीन आठ चौबीस, अब गुणा कर लीजिए, पाँच आठ चालीस होगा। देखिए पाँच आठ चालीस, पाँच चौको बीस, बीस चार चौबीस, दो सौ चालीस, यहाँ पे पाई है तो पाई लिख लीजिए, और आयतन सेंटीमीटर में तो लिखेंगे सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। तो शंकु का आयतन कितना होगा 240 पाई सेंटीमीटर क्यूब। आयतन का जो मात्रक होता है मीटर सेंटीमीटर या मीटर पे क्यूब होता है, ठीक है, इसको लिखना जरूरी है, तो ये आंसर लिख देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से सवाल को लगाना था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपकी बोर्ड में जो प्रश्न छपेंगे उन्हीं प्रश्नों का यहाँ पे हल कराए हैं।